आ गए? पूजा भी आ गई। पूजा ये मेरे मोमोज का बिजनेस खाने वाली है। पूजा बाहर जाके ये बताने वाली किसी और को मेरे मोमोज की रेसिपी। चलो आ गए ना, ठीक है चालू करें। चलो बेटा, ब्रेक के पहले अपन ने सेक्शन 28 पढ़ा और पीजीबीपी का ओवरव्यू लिया है ना। अब sir why can't we make a fix time for break? बेटा फिक्स टाइम ही रहता है अपना, बस वो एक दो पाँच मिनट का आप लेके चलो आज से कि फाइव मिनट्स का अपना ऊपर नीचे हो सकता है, और जो भी रहेगा मैं बता दूंगा आपको, ठीक है, है ना। अपना ऐसे ही रहता है बेटा, थोड़ा सा टेंशन मत लो उसका, चिल है अपन, मतलब obviously I respect your time, but वो कभी कभी ऐसा होता है क्योंकि मुझे ब्रेक में चीज़ें फिक्स करनी पड़ती हैं थोड़ी सी, तो ऐसा होता है। तो अपन एक काम करेंगे, ऐसा कुछ आपको अगर इशू होता है तो अपन कर लेंगे फिक्स, कोई टेंशन नहीं है, है ना। ओके ठीक है, चलो। आ, सर एक बच्ची पूछ रही है, यामिनी पूछ रही है, सर यामिनी बोल रही है sir till then import licence repeat please. अच्छा, इंपोर्ट लाइसेंस के बारे में बेटा बेसिकली क्या था ना, देखो एक बात कि एक आपने एक्सपोर्ट किया, गवर्नमेंट चाहती क्या आपसे कि आप एक्सपोर्ट करो, राइट। तो एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है ना, आपको बोलती है कि भैया आपने इतना एक्सपोर्ट किया ना तो हम आपको इंपोर्ट का बेनिफिट देंगे। हम क्या देंगे आपको, इंपोर्ट का बेनिफिट देंगे अगर आपने एक्सपोर्ट किया तो। तो हमने ठीक है करेंगे हम एक्सपोर्ट, हमने एक्सपोर्ट किए, हमको बेनिफिट मिला इंपोर्ट का। अब इतना हम इंपोर्ट कर सकते हैं ड्यूटी फ्री, मतलब 10 लाख रुपए का हम ड्यूटी, 10 लाख रुपीस का ड्यूटी फ्री इंपोर्ट कर सकते हैं, मतलब हमको उस पर ड्यूटी नहीं मिलेगी, ड्यूटी नहीं लगेगी, ठीक है, मिलेगी नहीं, ड्यूटी नहीं लगेगी, कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी। अगर कस्टम ड्यूटी नहीं लग रही अपने को तो ये जो बेनिफिट है ये अपन किसी को बेच भी सकते हैं। अगर अपन ये बेनिफिट किसी को बेच दिए, हमने बोले भाई तू, तेरे को हम बेच रहे हैं, तू रख ले और तू कर इंपोर्ट फ्री में, और हम तेरे को बेच रहे हैं, तुमको, तू हमको थोड़ा सा पैसा दे दे, तू हमको थोड़ा पैसा दे दे, सिंपल सी बात। और वो अपने को पैसा देगा ना जब, तो क्या होगा कि वो पैसा अपने हाथ में इनकम बन जाएगी पीजीबीपी की, ठीक है, डन, ओके। चलो अब पढ़ते हैं बेटा सेक्शन 30 और 31। अब हमने क्या पढ़ा सर, बिजनेस करने के लिए सबसे पहले क्या लगेगा हमको? सबसे पहले लगेगी एक जगह, बिल्डिंग, जहां हम बिजनेस करेंगे, राइट। तो सेक्शन 30 पढ़ेंगे अपन बिल्डिंग के बारे में। बिल्डिंग के बिल्डिंग के क्या पढ़ेंगे? Rent, rates, taxes, repairs and insurance of building.
ठीक है sir, rent, rates, taxes, repairs and insurance of building, ठीक है। अब 31 सेक्शन में क्या पढ़ेंगे हम? 31 में पढ़ेंगे insurance and repair of plant and machinery and furniture, ठीक है। तो insurance and repair of plant and machinery and furniture, ठीक है, ओके। सेक्शन 30 और 31 में अपन ये पढ़ने वाले हैं। अब सेक्शन 30 में बेटा हम बिल्डिंग के बारे में पढ़ेंगे। तो बिल्डिंग में क्या होता है कि रेंट जो होता है, जैसे अपन टेनेंट है, ठीक है, मैं हूँ टेनेंट, तो मुझे अगर मैं बिल्डिंग को रेंट पे लिया हूँ बिजनेस के लिए, बिजनेस करने के लिए मैंने रेंट पे बिल्डिंग लिया हूँ, तो मुझे अलाउड होना चाहिए ना? हाँ अलाउड होना चाहिए, ठीक है, तो मुझे अलाउड रहेगा रेंट, ठीक है। इंश्योरेंस, इंश्योरेंस मैं अगर बिल्डिंग पे ले रहा हूँ, अपनी अपनी बिजनेस प्लेस पे मैं इंश्योरेंस ले रहा हूँ, मेरी बिजनेस प्लेस के लिए मैं इंश्योरेंस ले रहा हूँ, तो क्या मुझे वो इंश्योरेंस का खर्चा अलाउड रहेगा? यस अलाउड रहेगा, ठीक है। सर रेवेन्यू रिपेयर्स, मैं बिल्डिंग में थोड़ा सा टूट गया, इसको ठीक कर रहा हूँ बेटा, थोड़ा सा ये वीडियो लैग कर रहा है क्या? जस्ट अ सेकेंड, मुझे ऐसा लगा पता नहीं क्यों, ठीक है सॉरी सॉरी। तो जो यहाँ पे अपना थोड़ा सा कुछ दिक्कत हो गई, कोई रेवेन्यू खर्चा है, है ना, थोड़ा सा बिल्डिंग में एक दरवाजा एक टूट गया, दरवाजा लगा दिया हमने, जो भी रेवेन्यू खर्चा है वो हम क्या करेंगे, वो अलाउ करेंगे बिल्डिंग में, राइट। रेट्स एंड टैक्सेस, जैसे म्यूनिसिपल टैक्सेस होते हैं, जो लोकल बॉडी टैक्सेस होते हैं, जो भी रेट मतलब ये रेवेन्यू टैक्सेस जो होते हैं ना बिल्डिंग पे, रेवेन्यू सॉरी रेवेन्यू बोल दिया मैंने, जो municipal taxes, local body taxes, जो वहाँ के म्यूनिसिपल टैक्सेस मतलब सॉरी जो वहाँ की लोकेलिटी होती है, म्यूनिसिपैलिटी होती है, उसके टैक्सेस होते हैं बेसिकली, वो भी अलाउड होते हैं, बिल्डिंग पे पे करने पड़ते हैं हमको, ठीक है। और capital repairs, that is capital repairs is not allowed, capital repairs is not allowed. तो सर कैपिटल खर्चा जो हम करते हैं वो हम अलाउड नहीं करते, ओके। अब सर दूसरी बात, प्लांट एंड फर्नीचर के लिए बात कर लेते हैं हम। बेटा कुछ लोग का फिर से स्टार्ट हुआ है, आप लोग का अभी कैसे स्टार्ट हुआ?
पता नहीं शायद फिर से स्टार्ट हो, फिर से रिपीट कर देता हूँ बेटा, ठीक है। तो बेटा बेसिकली सेक्शन 30 में हम क्या पढ़ते हैं, सेक्शन 30 में बिल्डिंग के बारे में पढ़ते हैं। तो बिल्डिंग में हमको रेंट अलाउड होता है, इंश्योरेंस अलाउड होता है, ठीक है। रेवेन्यू रिपेयर जो बिल्डिंग में करते हैं हम, छोटे छोटे मोटे खर्चे जो रिपेयर्स करते हैं हम बिल्डिंग में, दरवाजा टूट गया वो खर्चा करते हैं, वो अलाउड होता है। रेंट्स एंड टैक्सेस जो म्यूनिसिपल टैक्सेस होते हैं, लोकल बॉडी टैक्सेस होते हैं जो बिल्डिंग पे लगते हैं, वो भी हमको अलाउड होते हैं, पर कैपिटल रिपेयर्स हमको अलाउड नहीं होते, right. Plant and furniture, sir rent, plant and furniture पर रेंट अलाउड होता है, ठीक है। इंश्योरेंस अपन ने किया अलाउड होता है, रेवेन्यू रिपेयर्स अपन ने किया वो भी अलाउड होता है, उस पर भी। रेट्स एंड टैक्सेस अलाउड नहीं होते, मतलब है ही नहीं उसमें। ऐसा क्यों? बहुत सारे बच्चे क्लास के बाद डाउट पूछते हैं मुझे, sir rates and taxes machinery plant and furniture case में अलाउड क्यों नहीं होते sir, why it is not allowed sir? बेटा फिर मैं समझाता हूँ उनको, मुझे बताओ आप कि क्या प्लांट मशीनरी फर्नीचर पे कोई म्युनिसिपैलिटी टैक्स लगाती है क्या, कोई लोकल बॉडी टैक्सेस लगते हैं क्या उस पर? नहीं लगते ना, इसलिए वो होते ही नहीं है बेसिकली। तो अलाउड not allowed की बात ही नहीं आती, ठीक है, इसलिए वहाँ पर क्रॉस क्रॉस हुआ है। और कैपिटल रिपेयर्स इस पे भी अलाउड नहीं होते सर। तो जो कैपिटल रिपेयर्स होते हैं उसका होता क्या है? जो ये कैपिटल रिपेयर्स है बिल्डिंग के और प्लांट एंड मशीनरी के, इसका होता क्या है सर? ये बेटा आपके ना कॉस्ट ऑफ एसेट में ऐड हो जाते हैं। क्या होते हैं? आपके कॉस्ट ऑफ एसेट में ऐड हो जाते हैं, ठीक है, कॉस्ट ऑफ एसेट में ऐड हो जाते हैं, राइट, समझा? ठीक है। अभी सर ये जो खर्चे हैं क्या ये टेनेंट और ओनर दोनों को अलाउड रहेंगे? टेनेंट को भी अलाउड रहेंगे क्या और ओनर को भी अलाउड रहेंगे क्या? तो देखो जो रेंट होता है, रेंट होता है वो तो सिर्फ टेनेंट को अलाउड होगा ना, जो रेंट होता है वो तो सिर्फ टेनेंट को अलाउड होगा ना, रेंट ओनर को नहीं अलाउ करेंगे ना, रेंट का ओनर को अलाउ थोड़ी करेंगे। ओनर ये थोड़ी बोलेगा कि यार ये तो मेरी बिल्डिंग है, ठीक है, अब ये बिल्डिंग में मैं बिजनेस कर रहा हूँ, अगर मैं इसको रेंट पे लेता बिल्डिंग को तो मुझे इतना रेंट लगता, तो मुझे ट्वेंटी थाउजेंड का रेंट लगता, तो मुझे ट्वेंटी थाउजेंड का रेंट नोशनल बेसिस पे अलाउ होना चाहिए। ऐसा कौन बोलेगा? ऐसा टेनेंट बोलेगा, ए सॉरी ओनर बोलेगा। पर हम ऐसा ओनर को अलाउ करेंगे क्या नोशनल बेसिस पे? नहीं, it is not allowed to owner on notional basis.
ठीक है, नोशनल बेसिस पे ओनर को अलाउड नहीं है रेंट, रेंट सिर्फ टेनेंट को अलाउड होता है, ठीक है। बट सर जो बाकी अदर एक्सपेंसेस होते हैं, अदर एक्सपेंसेस ये दोनों को अलाउड होते हैं, ओनर को भी टेनेंट को भी। बाकी जो एक्सपेंसेस है ये ओनर को भी अलाउड होते हैं और टेनेंट को भी अलाउड होते हैं, राइट। जो कैपिटल रिपेयर्स है वो कॉस्ट ऑफ एसेट में ऐड हो जाता है बेटा, एंड वो डेप्रिशिएट होता है ओवर द इयर्स। यस, ये डेप्रिशिएट होता है ओवर द इयर्स, है ना। ओके सर, अगर टेनेंट बिल्डिंग में कोई कैपिटल रिपेयर्स करता है, अगर टेनेंट बिल्डिंग में कोई कैपिटल रिपेयर्स करता है, आकाश बोल रहे सर इंडिया 16, आज मैं एक चीज क्लियर कर दे रहा हूँ, एकदम क्लियर कर दे रहा हूँ, मुझसे इंडिया 16, इंडिया का, लॉ का, ऑडिट का, इसका बहुत ज़्यादा नॉलेज एक्सपेक्ट मत करना, ठीक है। मैं डीटी का टीचर हूँ, इंडिया 16 मुझे पता है पीपीई है, बट इंडिया 16 का, इंडिया का मुझसे बहुत ज़्यादा नॉलेज एक्सपेक्ट मत करना भैया, हमको कुछ नहीं आता है वो, हम पहले हाथ खड़े कर देंगे, क्योंकि भाई मैंने एक बार ट्राई किया था, मैंने इंडेक्स पढ़ाने का ट्राई किया था एक बार, मतलब इंडेक्स नहीं पढ़ा रहा था मैं, पर इसी कोई समझाने के लिए इंडेक्स पढ़ा रहा था, और तब मेरे को समझ में आया कि मैं डीटी के अलावा कुछ नहीं पढ़ा सकता। <laughs> मेरे को डीटी बहुत बढ़िया आता है, मैं इंडेक्स तो नहीं पढ़ा सकता बेसिकली, मुझे ये समझ में आया था। <laughs> तो तब से मैंने सोच लिया कि इंडेक्स तो अपने को छूना नहीं है, है ना, तो मुझसे इंडेक्स एक्सपेक्ट मत करना, ठीक है। ओके सर, अदर एक्सपेंसेस, अच्छा ये तो बता दिया मैंने। जो टेनेंट कैपिटल रिपेयर करते हैं बिल्डिंग में, उसको हम डीम्ड बिल्डिंग मानते हैं एंड उस पर हम डेप्रिसिएशन अलाउ करते हैं। मतलब क्या सर, मान लीजिए टेनेंट ने ना बिल्डिंग में, बिल्डिंग थी उसमें 5 लाख रुपीस खर्चा करके एक रूम और बनाया बिजनेस करने के लिए। क्या किया उसने, बिल्डिंग में एक रूम और बनाया, है ना। अभी सर अगर एक रूम और बनाया है बिल्डिंग में तो इस पे क्या होगा, ये हो गया कैपिटल रिपेयर्स, तो इसको हम डीम्ड बिल्डिंग मानते हैं और इस पे टेनेंट को डेप्रीसिएशन अलाउ करते हैं।
है ना। नहीं बेटा टेम्परेरी स्ट्रक्चर नहीं है वो, ये टेम्परेरी स्ट्रक्चर नहीं है। टेम्परेरी स्ट्रक्चर, एक बच्ची गुंजन बोल रही है टेम्परेरी स्ट्रक्चर है क्या? नहीं, वो नहीं है वो। ये बिल्डिंग का पार्ट बनाया है उसने अगर, दैट इज डिफरेंट, तो इसको हम डीम्ड बिल्डिंग बोल रहे हैं। ऐसा मैं क्यों क्लियर कर रहा हूँ आपको अभी से बेटा, क्योंकि temporary structure is a different thing. Temporary structure में डेप्रिसिएशन भी अलग होता है, है ना, और नॉर्मल बिल्डिंग, नॉर्मल कंस्ट्रक्शन हुआ है तो उसका डेप्रिसिएशन अलग होता है, ठीक है। अब सर, अब ना एक ये पॉइंट है जो अपन सेक्शन 37, चलो बता देता हूँ, बता देता हूँ, क्वेश्चन में भी आएगा आपको ये, कि देखो अभी क्या होता है कि आपके रेंट एग्रीमेंट में लिखा होता है, ठीक है, रेंट एग्रीमेंट में लिखा होता है कि आपको कौन से खर्चे उठाना है, कौन से खर्चे नहीं उठाना है, ये आपके रेंट एग्रीमेंट में लिखा है, ठीक है। तो मेरे रेंट एग्रीमेंट में क्या लिखा है ना, मेरे रेंट एग्रीमेंट में लिखा है कि मुझे कोई भी रेवेन्यू रिपेयर्स उठाना नहीं है, मतलब मैं टेनेंट हूँ, एज अ टेनेंट मुझे कोई भी रेवेन्यू रिपेयर्स नहीं उठाना है, ठीक है। अब क्या हुआ ना कि मेरे, जब मैं बिल्डिंग में बिजनेस कर रहा था, वो बिल्डिंग में ना एक एसी खराब हो गया, ठीक है, एसी खराब हुआ। अब मेरे बिजनेस के लिए बहुत ज़रूरी है एसी। मैंने बोला किसको, ओनर को, मैंने बोला ओनर को कि सर ये ठीक करा दो। ओनर बोला नहीं सर क्या ज़रूरत है सर एसी की, कूलर चला लो, कूलर भी तो रखा है, कूलर चला लो, मैं इसे ठीक नहीं कराऊंगा। अब ये ओनर ऐसा बोल रहा है और अब हम क्या करें, तो वो बोलेगा तुमको खर्चा करना तुम कर लो, मैं तो नहीं करूंगा। ये किस कौन बोल रहा है, ओनर बोल रहा है अपने को, ठीक है। तो अपन तो सीए बन गए यार, अपन एसी वेसी लगाएंगे ना फिर से, तो एसी अपन ने लगा लिए, लगाया मतलब एसी ठीक करवा ली, बेसिकली एसी ठीक करवा लिए, रिपेयर करवा लिए। अब क्या ये हमको सेक्शन 31 में इसका डिडक्शन मिलेगा क्या? सेक्शन 31 में डिडक्शन मिलेगा क्या, बताओ आप, आप बताओ, मैं नहीं बताऊंगा। सेक्शन 31 में इसका डिडक्शन मिलेगा क्या, बोलो।
मिलेगा बोल रहे हैं, क्योंकि ये आपके एग्रीमेंट में लिखा नहीं है। मतलब basically tenant is not under any obligation. मिलना चाहिए बोल रहे हैं, मिलना चाहिए, कुछ बोल रहे हैं मिलना चाहिए sir, will become part of rent. नहीं, no no no, yes no yes, ऐसा चल रहा है बच्चों में, घमासान चल रहा है। ठीक है, मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? अर्पिता बोल रही है यस, प्रशांत बोल रहे हैं नो, जतिन बोल रहा है यस, गुंजन बोल रहा है यस, तो आयुषी और अशित बोल रहे हैं नो। तो अब देखो इसमें क्या सीन है ना, इसमें ऐसा है कि देखो सेक्शन 31 में तो नहीं मिलेगा क्योंकि tenant is not under any obligation. पर ये बिजनेस एक्सपीडियंसी के लिए इंपॉर्टेंट है क्या? आपके बिजनेस को स्मूथली चलाने के लिए इंपॉर्टेंट है क्या एसी? हाँ, ये जो खर्चा किया हूं ना मैंने, ये जो खर्चा किया हूं ये मेरे बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सर। तो ये खर्चा अगर इंपॉर्टेंट है तो ये हमको अलाउड होना चाहिए क्या? यस। कहाँ होगा बेटा? जिसका कोई सेक्शन नहीं है उसका कौन सा सेक्शन है? जिसका कोई भी सेक्शन नहीं है उसका कौन सा सेक्शन है? सेक्शन 37। यस सर। अब यहाँ पर जल्दी से ये वाली लाइन पढ़ लो, ये लाइन जो लिखी है यहाँ पे, ये जल्दी से रीड कर लो, जल्दी रीड करो इधर। डन। शेनॉय बोल रहे हैं सर, सॉरी अमय बोल रहे हैं कि सर बिल्डिंग के स्ट्रक्चर का कुछ रिपेयर किया जिससे लाइफ बढ़ जाए तो रिपेयर रेवेन्यू होगा या कैपिटल? बेटा ये कैपिटल रेवेन्यू रिपेयर इसका डीटी का वो नहीं है, लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई है अकाउंट्स की। अकाउंट्स में क्या पढ़े अपन ने कि भाई कोई भी अगर एसेट में अपन खर्चा कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी एसेट में अपन खर्चा कर रहे हैं जिससे उसकी लाइफ बढ़ रही है, जो एफिशिएंटली काम करेगा, तो हम क्या बोलते हैं उसको? कैपिटल खर्चा बोलते हैं, राइट। वो कैपिटल खर्चे जो डेफिनेशन अपन अकाउंट्स में पढ़ते हुए आते हैं ना, वही है कैपिटल खर्चे की डेफिनेशन।
राइट। तो उसको वैसे ही देखना है अपने को। ओके, चलो अब next sir, firm pays rent to partner. अगर फर्म एक बिल्डिंग में काम कर रही है, मतलब बिल्डिंग में एक, अ, उसका फर्म है और वो पार्टनर को रेंट पे कर रही है, तो अलाउड रहेगा क्या? यस, अलाउड रहेगा इफ रीजनेबल, अलाउड रहेगा if reasonable, excessive rent will be disallowed. इस बारे में अपन एक बार फिर से सेक्शन 48(2 में पढ़ेंगे जब मैं आपको वापस लेके आऊंगा यहाँ पे, ठीक है। अभी सिर्फ रीजनेबल अलाउड रहेगा ये सुन लो, ये रीजनेबल अलाउड रहेगा ये समझ लो, ठीक है, ओके, है ना बेटा। अ, हमें वो क्या है बेसिकली, वो अकाउंट्स की लड़ाई है, वो अपनी लड़ाई नहीं है, DT में लड़ाई नहीं है वो अपनी। तो आप अकाउंट्स लगा के समझो कि वो कैपिटल है कि रेवेन्यू है, पहली बात जो भी आपने पढ़ा है उससे। दूसरी बात कि आपको कभी पेपर में ये नहीं पूछेगा कि वो कैपिटल रेवेन्यू है, वहां पे आपको बता देगा कि ये कैपिटल है या फिर रेवेन्यू खर्चा हुआ है। फिर भी अगर इन केस वहां पे ऐसा कुछ दिया हुआ है जिससे आपको समझने में मुश्किल हो रही है कि रेवेन्यू है कैपिटल है, तो आपको वहां पे अजम्पशन लिखना है भैया ये कैपिटल है और ये रेवेन्यू है, या फिर मैं कैपिटल मान रहा हूँ इसको इसलिए इसका ऐसा ट्रीटमेंट बता रहा हूँ मैं, समझे? वैसा आपको करना पड़ेगा वहां पे, ठीक है सर। ओके, आगे बढ़े, डन सर। अब हम अपना नेक्स्ट सेक्शन पढ़ेंगे, सेक्शन 32, that is depreciation. अब हमने बताया आपको what is depreciation. Basically sir एक एसेट है हमारा एसेट, ठीक है, इसका हमको पूरा खर्चा अलाउ नहीं करना है एक साथ। यस मोहित, ठीक है, इसको हमको पूरा खर्चा एक साथ अलाउ नहीं करना है, तो हम क्या करेंगे, इसको पार्ट पार्ट में अलाउ करेंगे। इसका अभी इतना अलाउ करेंगे, बाद में इतना अलाउ करेंगे, मतलब थोड़ा थोड़ा करके अलाउ करेंगे, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएशन, राइट। ये देखो मेरा बहुत फेवरेट है ये, ये तुम्हारी भाभी ने गिफ्ट की थी मेरे को, बहुत वेरी नाइस, वेरी फेवरेट। मतलब मैं, मुझे मार्वल बहुत पसंद है, मार्वल का एकदम मैं फैन हूँ, big time Marvel fan, Marvel fan हूँ मैं एकदम, ठीक है। तो सर अब बात करते हैं अपन डेप्रीसिएशन की। तो डेप्रीसिएशन में दो मेथड होती है सर, एक एस एल एम, एक होती है डब्ल्यू डी बी, एक होती है एस एल एम, एक होती है डब्ल्यू डी बी, ठीक है सर। डब्ल्यू डी बी तो हमको पता है सबको एप्लीकेबल होती है, सबको मिलती है, ठीक है, ये डब्ल्यू डी बी सबको मिलती है। बट, बट सर एस एल एम किसको मिलता है सर? एस एल एम अभी चलता है क्या सर? नहीं, एस एल एम ऑलमोस्ट बंद हो गया है, कुछ कुछ लोगों को मिलता है, ये सूरज बोल रहा है भाभी ने गिफ्ट करके एंड गेम डिक्लेयर कर दिया। <laughs> भाई इतना मार्वलस जोक है ना ये, मार्वलस जोक, <laughs> एकदम मार्वल से एकदम रिलेटेड जोक है और मार्वलस एकदम, ठीक है। बट बाकी लोगों को समझ में नहीं आएगा ये जोक, बहुत मार्वल वाला था एकदम, पर एंड गेम नहीं हुआ बेटा, है ना। सब स्नैप करके वापस ले आऊंगा मैं, समझे। अब सुनो एसएलएम के बारे में। एसएलएम किसको मिलता है? सिर्फ business of generation of power और generation and distribution of power. मतलब ऐसे लोग, ऐसे लोग जो जनरेशन ऑफ पावर के बिजनेस में है या फिर generation and distribution of power के बिजनेस में है, ठीक है, सिर्फ वो लोग एसएलएम ले सकते हैं। इनके अलावा कोई एसएलएम नहीं ले सकता, इनके अलावा कोई भी एसएलएम नहीं ले सकता, सिर्फ ये ले सकते हैं, ठीक है। अब सर क्या ये एसएलएम ले सकते हैं, इसका मतलब ये है कि ये डब्ल्यूडीवी नहीं ले सकते? क्या इसका मतलब ये है कि ये लोग डब्ल्यूडीवी नहीं ले सकते? क्या इसका मतलब ये है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वो डब्ल्यूडीवी भी ले सकते हैं, या तो वो एसएलएम ले ले या तो वो डब्ल्यूडीवी ले ले, या तो वो एसएलएम ले ले या तो डब्ल्यूडीवी ले ले। उनके पास ऑप्शन है कि फर्स्ट ईयर में चूज कर लो कि तुमको एसएलएम चाहिए या डब्ल्यूडीवी चाहिए। और ये once in a life time option है, ध्यान रखना ये बात, ये once in a life time option है। मतलब तुमने एक बार ले लिए, डिसाइड कर लिया कि मैं एसएलएम ले रहा हूं, तो लाइफ टाइम तुमको एसएलएम ही लेना पड़ेगा। तुमने एक बार डिसाइड कर लिया डब्ल्यूडीवी, तो लाइफ टाइम तुमको डब्ल्यूडीवी लेना पड़ेगा, राइट, ओके। और सर ये सिर्फ किसको है? जनरेशन ऑफ पावर और generation and distribution of power को, सिर्फ ये लोग को जिनका बिजनेस है उनको ये ऑप्शन है एसएलएम और डब्ल्यूडीवी में। तुमने अगर अपने ऑफिस में कंपनीज का टैक्स ऑडिट किया होगा तो उसमें क्या होता है कि डेप्रिसिएशन इनकम टैक्स वाला जो अपन निकालते हैं वो तो इजीली निकाल लेते हैं अपन, क्योंकि रेट्स फिक्स है उसके। बट जो कंपनीज एक्ट का डेप्रिसिएशन होता है वो कैसे निकालते हैं तुमको पता है ना? जो अपन एक बार रिकॉल करा रहा हूँ तुमको, डेप्रिसिएशन में एक तो अपन निकलते हैं इनकम टैक्स एक्ट वाला, एक हम करते हैं कंपनीज एक्ट वाला। इसमें एज पर IT act करते हैं अपन, एज पर रेट जो दिए रहते हैं। और कंपनीज एक्ट में क्या करते हैं सर अपन?
Based on useful life of assets. अपन क्या करते हैं सर, इसमें बहुत सही बात है, जतिन बोल रहे सर इसमें बहुत रोना निकलता है, मतलब रोना आ जाता है पूरा कि अगर डेटा प्रॉपर नहीं हो तो। अब इसमें क्या होता है, हर एक एसेट का उसकी लाइफ के हिसाब से डेप्रिसिएशन निकालना है। मतलब सर हमने अगर मशीनरी लिया है, उसमें लाइफ दी हुई रहती है किसकी कितनी है, तो मशीन की लाइफ टेन ईयर्स है मान लो, तो क्या करना पड़ता है हमको, जिसने नहीं किया उसको बता रहा हूँ, ठीक है, तो इसके टेन ईयर्स के हिसाब से हमको उसका पूरा कॉस्ट जो है, कॉस्ट ऑफ एसेट जो है वो उस हिसाब से डेप्रिसिएशन बांटना पड़ता है डब्ल्यू डी वी मेथड से, ठीक है, है ना। और डब्ल्यू डी वी भी नहीं होती एक्चुअली मेथड, वो लाइफ ऑफ एसेट्स पे निकालना पड़ता है वो। अब सर जैसे अब मशीन तुमने एक मशीन लिए दो हज़ार सत्रह में मान लो, दो हज़ार अठारह में दूसरी मशीन लिए, तो उसके दस साल अलग काउंट होंगे और उसका हर साल अलग डेप्रिसिएशन निकलेगा, ठीक है। तो ये जो तरीका है ना, इसके लिए अपन एक और चीज़ करते थे कि कंप्यूटेक्स में काम करो, कंप्यूटेक्स में सॉफ्टवेयर में डालो कि कौन सा एसेट है, कौन सा उसका, अ, कब लिए अपने, किस साल में लिए और कितने साल की उसकी लाइफ है, तो वो अपने हिसाब से उसमें रेट निकालता था कंप्यूटेक्स। मैंने बहुत बड़ी बड़ी कंपनी से किया है ये और बहुत दिक्कत जाती है इसमें, ट्रस्ट मी, एकदम माथा खराब हो जाता है पूरा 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 माथा खराब हो जाता है भाई, खत्म है ये चीज़, एकदम खत्म चीज़ है। इसको ठीक करना चाहिए यार इनको, कंपनीज एक्ट में और इनकम टैक्स में ना इस चीज़ में वो ला लेना चाहिए पैरिटी। सर अभी कुछ कंपनीज हो रही सर, देखो बेटा, अ, अर्पिता बोली सर अभी कुछ कंपनी सोलर यूज करके पावर सेव करके डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, बट उनका मेन बिजनेस दूसरा होता है, तो वो भी इधर कवर होगा। नहीं बेटा, जिनका बिजनेस जनरेशन ऑफ पावर है और जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन का है, सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन नहीं लिखा ना यहाँ पे, या तो जनरेशन होना चाहिए कि खुद जनरेट कर रहे हो या फिर जनरेट करके डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो। आप पावर सेव करके भेज रहे हो वो that is not generation, power generation, ठीक है। मधुकर बोल रहे सर अगर एस एल एम लिया और बाद में बिजनेस चेंज हुआ तो डब्ल्यू डी बी लगेगा क्या? हाँ, अब बिजनेस ही बदल गया, अपना बिजनेस बंद ही हो गया तो फिर डब्ल्यू डी बी ले सकते हो ना, फिर तो नए बिजनेस का नया साल हो जाएगा ना, ठीक है। चलो अब sir classification of, classification of block of asset, अब ये पढ़ते हैं हम। सर इसमें क्या है सर, कितने ब्लॉक होते हैं बिल्ड, अ, एसेट्स के? चार ब्लॉक होते हैं बेटा। फर्स्ट ब्लॉक होता है ब्लॉक वन बिल्डिंग, दूसरा ब्लॉक, दूसरा ब्लॉक होता है फर्नीचर का, ब्लॉक वन होता है। ब्लॉक टू होता है फर्नीचर का, ब्लॉक थ्री होता है प्लांट एंड मशीनरी का, और ब्लॉक फोर होता है सर इंटेंजिबल एसेट का। अब ये तीनों तो ठीक है, इंटेंजिबल एसेट्स पे क्या क्या आता है sir? Know how, copyright, patent, licence, franchisee, non compete fees. Non compete fees देखा था ना अपन ने वहां पे, राइट? वो भी एक इंटेंजिबल एसेट होता है, वो भी एक इंटेंजिबल एसेट होता है, right? But does not include goodwill of business and profession. ठीक है, ये अमेंडमेंट है फाइनेंस एक्ट 21 का, फाइनेंस एक्ट 21 का अमेंडमेंट है ये। Goodwill of business and profession is not covered, ठीक है, इसमें इंटेंजिबल एसेट में। इसका एकदम बढ़िया समझ समझाऊंगा मैं अच्छे से, और मतलब इस पे नया एक बहुत बढ़िया चीज़ आई है वो समझाऊंगा आपको कैसे कैलकुलेट करते हैं। क्योंकि अभी तक तो गुडविल ऑफ बिजनेस क्या था, Goodwill of business intangible asset माना जाता था ना अभी तक। अभी तक हम गुडविल ऑफ बिजनेस को पिछले दो साल पहले तक इंटेंजिबल एसेट मानते थे, पर अब नहीं मानेंगे, तो उसमें कैलकुलेशन कैसे होता है क्या होता है समझाऊंगा। ठीक है, ये पूरा अपन एक बार अलग से पूरा इसको समझेंगे बाद में। अभी चार ब्लॉक होते हैं, समझ लो, building, furniture, plant and machinery and intangible asset. अब कंडीशंस टू क्लेम डेप्रिसिएशन पढ़ लेते हैं अपन कि क्या कंडीशन है डेप्रिसिएशन क्लेम करने की। ठीक है, claim of depreciation is mandatory. Ji sir, depreciation का क्लेम मैंडेटरी है। आप ये नहीं सोच सकते कि भैया हम डेप्रिसिएशन क्लेम ही नहीं करते, छोड़ो, एक काम करते हैं हम इस साल हम डेप्रिसिएशन क्लेम ही नहीं करते, हटा देते हैं, छोड़ो, नहीं करना है हमको, इच्छा नहीं हमारी। क्या आप ऐसा कर सकते हो? नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। मेरे ऑफिस में मेरे जो बॉस थे ना, वो बॉस थे फोर्टी, मतलब फोर्टी ईयर से प्रैक्टिस कर रहे थे वो। तो उन्होंने एक दिन बोला मुझे, मतलब हमको एक जगह कोई दिक्कत आ रही थी, तो हमको ना डेप्रिसिएशन क्लेम नहीं करना था उस पर। तो हम बोले यार डेप्रिसिएशन क्लेम का क्या मतलब नहीं है, नहीं करते डेप्रिसिएशन क्लेम, ऐसा बॉस बोले मेरे को। तो उन्हें बोले यार चलता सब चलता चलता है ना ऐसा कि अपन डेप्रिसिएशन क्लेम ना क्लेम ही ना करें। तो मैंने एक बार सोचा, फिर मुझे याद है नहीं, मैंने बोला नहीं नहीं ऐसा नहीं है सर, आपको डेप्रिसिएशन मैंडेटरीली क्लेम करना ही पड़ेगा, ये इनकम टैक्स ने डाला हुआ है ऑप्शन। ठीक है, अब ये इसके पीछे बहुत बड़ी स्टोरी है कि क्यों करना पड़ता है, कैसे करना पड़ता है, बट वो अपन रेगुलर क्लास में पढ़ते हैं। ठीक है, उतना अपने को जरूरत नहीं है उतना अंदर घुसने की, बस मैंडेटरी है जान लो। ठीक है, asset must be used for the purpose of business and profession, active और पैसिव।
सर आपका एसेट क्या होना चाहिए सर? यूज होना चाहिए for the purpose of business और प्रोफेशन। क्या होना चाहिए? एसेट आपका यूज होना चाहिए, ठीक है, यूज होना चाहिए, सही बात है सर। तो सर बेसिकली आपको एसेट को पुट टू यूज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? पुट टू यूज, तो आपको डेप्रिसिएशन अलाउड होगा। मतलब आपने कोई भी एसेट लेके आए और अगर ला के रख दिए, ला के रख दिए, उसको यूज नहीं कर रहे हो, एसेट को लेके आए, ला के रख दिए, ये एसेट को लेके आए, ला के रख दिए इसको, इसको आप पुट टू यूज नहीं कर रहे हो, सिर्फ रखे हुए ऐसे, काम हुआ क्या? क्या डेप्रिसिएशन अलाउड होगा? नहीं अलाउड होगा। जिसको आप इसको जब यूज करना स्टार्ट करोगे, जिस दिन से आप इसको यूज करना, अरे हाँ, यूज करना स्टार्ट करोगे, उस दिन से इस पे डेप्रिसिएशन अलाउड होगा। बेसिकली जिस दिन पुट टू यूज करोगे, राइट, ओके। अब सर मतलब सर आप ये बोल रहे हो कि डेप्रिसिएशन जो अलाउड होता है it is only allowed on put to use. मतलब सर, मतलब सर क्या रेडी टू यूज है, मतलब लाके हमने रख दिया है, रेडी कर दिया है, तो क्या ये अलाउड नहीं होगा क्या? Ready to use normally allowed नहीं होता, ready to use normally allowed नहीं होता, बट स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में अलाउ करना पड़ता है। जैसे कि, जैसे कि सर <clears throat> आप बताइए, एक फायर एक्सटिंग्विशर है, अपन ने लाके लगा दिया उसको बिल्डिंग में, फायर एक्सटिंग्विशर को हमने बिल्डिंग में लगा दिए। अब फायर एक्सटिंग्विशर को हमको जबरदस्ती यूज तो करना नहीं पड़ेगा हमेशा, कभी ना कभी यूज आ सकता है, कभी ना कभी वो यूज आ सकता है। तो क्या अपन बिल्डिंग में लगाने के बाद वेट करते रहेंगे क्या कि अच्छा रुक जाते हैं, जब आग लगेगी ना तब हम डेप्रिसिएशन लेंगे? ऐसा करेंगे क्या हम <laughs> कि जब आग लगेगी तब पानी लेने जाएँगे, मतलब पानी नहीं, मतलब जब आग लगेगी तो क्या हम तब जाके डेप्रिसिएशन क्लेम करेंगे क्या? नहीं, हम बोलेंगे सर ये अभी रेडी टू यूज है, पर इसका नेचर यही है, इसका नेचर ही यही है ना यार, हम तो रेडी टू यूज ही रखने वाले उसको हमेशा, वो पुट टू यूज कभी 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 आने वाला है, और हम तो चाहें कि पुट टू यूज ना ही आए, ये तो <clears throat> हम तो चाहते हैं कि पुट टू यूज ना आए, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो कि नहीं, समझे ना बेटा? यस। तो हम चाहते हैं कि कभी ये पुट टू यूज काम ही ना आए, मतलब काम ही ना आए, राइट। तो ऐसे स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में हमको रेडी टू यूज में भी अलाउ करना पड़ता है। जैसे स्पेयर पार्ट्स है, अब स्पेयर पार्ट्स हमको हमेशा काम आते हैं क्या? नहीं, पर हम इसको लेके रखते हैं, मतलब हम इसको रेडी टू यूज रखते हैं, तो इस पे भी डेप्रीसिएशन अलाउड रहेगा, ठीक है, इस पे भी डेप्रीसिएशन अलाउड होगा। ओके, चलेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। So ready to use is not allowed generally, but allowed in special circumstances. For example stand by machinery, अपन ने स्टैंड बाय मशीन रख के रखे हैं, इमरजेंसी स्पेयर्स रख के रखे हैं, फायर एक्सटिंग्विशर रख के रखे हैं, एटसेट्रा। इस केसेस में आपको रेडी टू यूज भी अलाउड हो जाएगा। डन। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं sir. Assessee should be owner of such asset wholly और पार्टली। इसमें दो तीन बातें पढ़नी है अपने को, ठीक है। पहली बात, असेसी एसेट का ओनर होना चाहिए, ओनर। अब सर क्या सर स्पेयर पार्ट्स हमेशा कैपिटलाइज होता है ना? हाँ, स्पेयर पार्ट्स का अलग से कोई वजूद थोड़ी है, वो तो बिल्डिंग मतलब जो मशीनरी के साथ आया है स्पेयर पार्ट्स, उसके साथ में कैपिटलाइज होकर उस पर डेप्रिसिएशन मिलता है ना उसको, ठीक है। अब सुनो कि सर रजिस्टर्ड ओनर, हाँ ओनरशिप की बात कर रहे थे हम कि assessee should be owner of such asset, ठीक है, ओनर होना चाहिए। बट इसमें एक पॉइंट है, क्या सर, क्या रजिस्टर्ड ओनरशिप इंपॉर्टेंट है? क्या जरूरी है कि रजिस्टर्ड ओनरशिप होना चाहिए? नहीं सर, बेनिफिशियल ओनरशिप भी चलेगी सर, बेनिफिशियल ओनर है तब भी चलेगा।
ठीक है, मतलब अगर आपने मान लीजिए मेरा एसेट नहीं है, मतलब एसेट मैं खरीदने वाला हूँ, अभी मैंने खरीदा है अभी तक सिर्फ, और मुझे खरीदा है, पोजीशन मिल गया है, बट उसका रजिस्ट्रेशन अभी तक हुआ नहीं है, सिर्फ पोजीशन मिला है मुझे, तो क्या ये तो मेरी बेनिफिशियल ओनरशिप हो गई? या फिर मैंने खरीदा भी नहीं है, मान लो खरीदा भी नहीं है, अभी तक खरीदा भी नहीं है मैंने, मतलब मैं किसी के बिहाफ पे यूज़ कर रहा हूँ, मतलब मैं मेरे भाई का एसेट है और मैं यूज़ कर रहा हूँ अपने बिजनेस में, उसने मुझे दे के रखा है, बट लीज आएगा, लीज आएगा, तो मेरी बेनिफिशियल ओनरशिप हो गई ना उस पर, तो मुझे ही मिलेगा डेप्रिसिएशन। ठीक है, रजिस्टर्ड ओनरशिप इंपॉर्टेंट नहीं है, इट इज नॉट मैंडेटरी। अब नेक्स्ट बात, होली और पार्टली। सर होली भी रह सकता है, पार्टली भी रह सकता है। आपकी ओनरशिप अगर होल ओनरशिप है तो आपको पूरा डेप्रिसिएशन अलाउड होगा। अगर आपकी पार्शियल ओनरशिप है ना, अगर आपकी पार्शियल ओनरशिप है, आधी ओनरशिप है, तो आपको प्रोपोर्शनेट डेप्रिसिएशन अलाउड होगा, आपको प्रोपोर्शनेटली ही डेप्रिसिएशन अलाउड होगा, ये बात है, समझे? अगर पार्शियल ओनरशिप है ना तो पार्शियल डेप्रिसिएशन अलाउड होगा। ठीक है, अब लीज एंड हायर परचेज की बात कर लेते हैं। ठीक है sir, in case of lease, in case of lease lessor always claims depreciation. Lease में हमेशा लेसॉर डेप्रिसिएशन क्लेम करता है, लेसी नहीं करता, लेसॉर करता है हमेशा लीज में। In case of lease, financial हो, ऑपरेटिव ऑपरेटिंग लीज हो, कुछ भी हो, हमेशा लेसर करता है क्लेम। और sir in case of hire purchase, hire purchase में कौन करता है सर? हायर परचेज में क्या होता है, ओनरशिप ना ट्रांसफर होती है after last payment of instalment, तब तक ओनरशिप ट्रांसफर नहीं होती, तब तक ओनरशिप ट्रांसफर नहीं होती। पोजेशन पहले ट्रांसफर हो जाता है बट ओनरशिप लास्ट इंस्टॉलमेंट पे ट्रांसफर होती है। But depreciation can be claimed by hire purchaser from the beginning of hire purchase. कौन करता है यहाँ पे? यहाँ पे हायर परचेजर डेप्रिसिएशन क्लेम करता है और स्टार्टिंग से, बिगिनिंग से करता है, वो शुरू से करता है, समझे? समझे क्या?
ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आया होगा ये लीज एंड हायर परचेज का। अब ना मुझे आपको एक बार स्टडी मैट से कुछ खोल के दिखाना है, मुझे ये ओनरशिप का अच्छा पॉइंट लिखा है वहाँ पे। ऐसे बीच बीच में अपन स्टडी मैट भी रेफर करेंगे जब मैं बोलूँगा। आपको अलग से क्या स्टडी मैट रेफर करना है, नहीं ज़रूरत नहीं है, पर मुझे जितना दिखाना रहेगा ना आपको मैं खुद ही दिखा दूंगा आपको कि आप स्टडी मैट से पढ़ लो ये बात। पार्ट, वो पार्ट कहाँ चला गया पता नहीं मुझे, जो मैं दिखाना चाहता था तुमको। ठीक है, मैं कल दिखाऊंगा, कल मैं एक बार देख के आऊँ कौन सा दिखाना था। ठीक है, कल वो पॉइंट एक मुझे बताना है आपको, बताऊंगा कल। ठीक है, उस पर एक एक्सप्लेनेशन भी दिखाना है तुमको मुझे, वो एक्सप्लेनेशन दिखा दूंगा कल मैं। ठीक है, अभी ढूंढने में टाइम वेस्ट होगा। ओके चलो अब रेट्स ऑफ डेप्रिसिएशन की बात कर लेते हैं। रेट्स ऑफ डेप्रिसिएशन, तो रेट्स ऑफ डेप्रिसिएशन में देखो अपन ने बहुत बढ़िया से इसके चार्ट्स बनाए हुए हैं। ठीक है, ओके, बिल्डिंग और फर्नीचर पे, बिल्डिंग और फर्नीचर पे टेन परसेंट है, बिल्डिंग फर्नीचर पे टेन परसेंट है, बिल्ड प्लांट एंड मशीनरी पे फिफ्टीन परसेंट है। ठीक है, motor vehicle normally fifteen percent, oil wells पे है फिफ्टीन परसेंट, और विंड मिल्स जो इंस्टॉल हुई है बिफोर वन फोर फोर्टीन उस पर फिफ्टीन परसेंट है। ठीक है, ओके सर, शिप्स पे ट्वेंटी परसेंट, जो शिप्स होती है उस पर होता है ट्वेंटी परसेंट। इनटेंजिबल एसेट पे ट्वेंटी फाइव परसेंट बताया था मैंने आपको वहीं पे नॉन कम्पीट फीस वाले में। Motor vehicle used for hire thirty percent, जो मोटर व्हीकल अपन हायर के लिए यूज कर रहे हैं, मतलब सर नॉर्मली जो मोटर व्हीकल होता है, नॉर्मल मोटर व्हीकल जो होता है जो अपन नॉर्मली यूज करते हैं उस पर फिफ्टीन परसेंट, और अपन मोटर व्हीकल अपना बिजनेस अगर हायरिंग बिजनेस है, ओला उबर का बिजनेस है अपना, टैक्सी का बिजनेस है, तो उसके लिए यूज़ कर रहे हैं अपन, ठीक है, तो थर्टी परसेंट डेप्रिसिएशन होता है, क्योंकि इसमें ऑब्वियसली गाड़ी ज़्यादा चलती है, है ना।
सर फोर्टी परसेंट किस किस में है? कंप्यूटर, लैपटॉप, इस पे फोर्टी परसेंट, एयरक्राफ्ट पे फोर्टी परसेंट है, बुक्स, कोई भी प्रकार की बुक्स होगी फोर्टी परसेंट है, कोई भी प्रकार की बुक्स होगी फोर्टी परसेंट है, पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स इस पे भी फोर्टी परसेंट है, टेम्पररी बिल्डिंग्स, मैंने बोला था जो टेम्पररी बिल्डिंग होती है, टेम्पररी स्ट्रक्चर होता है, बताया था ना तो उस टाइम पे, इस पे रेट होता है फोर्टी परसेंट। नॉर्मली देखो बिल्डिंग में कितना दिख रहा है, टेन परसेंट, राइट। टेम्पररी बिल्डिंग पे फोर्टी परसेंट होता है। तो जब वो मैंने बताया था आपको कि एक कैपिटल रिपेयर जो कर रहे हैं बिल्डिंग में अपन, उसको डीम्ड बिल्डिंग बोल रहे हैं अपन, तो हमने बिल्डिंग का ही पार्ट बनाया है, हमने बिल्डिंग का ही पार्ट बनाया है, हमने टेम्पररी स्ट्रक्चर नहीं बनाया है। अगर वो बोल के बना रहा है कि टेम्पररी स्ट्रक्चर बनाया उसने, टेम्पररी बिल्डिंग बनाई है, तो फोर्टी परसेंट मिलेगा। जहां पे भी आपको टेम्पररी स्ट्रक्चर की बात करेगी वहां पे फोर्टी परसेंट मिलेगा, नहीं तो टेन परसेंट मिलेगा, ठीक है। और wind mills installed on और after one four fourteen, wind mills installed on और आफ्टर वन फोर फोर्टीन, ठीक है। अब देखो मोटर व्हीकल में एक और चीज़ है, बताऊंगा तुमको थोड़ा सा, वो बहुत फालतू चीज़ है, बोरिंग चीज़ है, बताता हूँ, अभी काम की भी उतनी नहीं है। पहले बिल्डिंग का देखो, बिल्डिंग अगर रेसिडेंशियल बिल्डिंग है तो डेप्रिसिएशन है फाइव परसेंट, जनरल बिल्डिंग पे टेन परसेंट और टेम्पररी बिल्डिंग पे फोर्टी परसेंट। अब आप बोलोगे सर कि रेसिडेंशियल बिल्डिंग जो है उस पर तो हमको हाउस प्रॉपर्टी होती है और उस पर हम, वो हमारा एसेट कैसे हो जाएगा? रेसिडेंशियल बिल्डिंग हमारा एसेट कहाँ से हो जाएगा सर, बताओ। टेम्पररी बिल्डिंग का डेप्रिसिएशन का डिडक्शन टेनेंट को मिलेगा क्या सर? अर्पिता पूछ रही है। बेटा जो बना रहा है उसको मिलेगा, अगर टेनेंट बना रहा है ना तो टेनेंट को मिल जाएगा, अगर ये बना रहा है ओनर बना रहा है तो ओनर को मिल जाएगा, ठीक है। टेनेंट भी क्लेम कर सकता है, टेनेंट भी क्लेम कर सकता है, ये बात है, है ना। अभी मुझे बताओ रेसिडेंशियल बिल्डिंग एसेट कैसे होगा? वेरी गुड, ऑफिस का गेस्ट हाउस फॉर एम्प्लॉयज़ को दिया तो वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। तो बेसिकली बेटा अपन ने क्या किया ना, अपन ने एक आ, अपना कैपिटल एसेट है, अपना ही कैपिटल एसेट है, अपन ने एक बिल्डिंग है, ठीक है, अपनी एक बिल्डिंग लिया अपन ने, उसमें घर बनाए, मतलब फ्लैट्स बनाए, बेसिकली फ्लैट्स बनाए अपने एम्प्लॉयज़ के रहने के लिए। तो ये क्या हो गई, ये हो गई रेसिडेंशियल बिल्डिंग, ठीक है। ये अपना एसेट है, उस पर अपन डेप्रिसिएशन लेंगे, राइट। तो फाइव परसेंट लेंगे रेसिडेंशियल पे, जनरल पे टेन परसेंट एंड टेम्पररी पे फोर्टी परसेंट। सर मोबाइल और E P A B X जो होता है, it is not computer. Sir E P A B X क्या होता है वो दिखाता हूँ, E P A B X क्या होता है।
E P A B X. देखो ये E P A B X type का सिस्टम होता है पूरा ये, ठीक है, जो दिख रहा है ना तुमको, जो फोन भी है साथ में वो सिस्टम होता है पूरा, ठीक है। तो it is, it is not computer, ठीक है, ये मोबाइल कंप्यूटर नहीं कहलाते, मोबाइल को और ई पी ए बी एक्स को हम कंप्यूटर नहीं बोलते, पर UPS, printer, scanner and other accessories, इसको अपन कंप्यूटर बोलते हैं और इस पे 40% डेप्रिसिएशन लगता है। मोबाइल पे और ई पी ए बी एक्स पे सिर्फ 15% डेप्रिसिएशन लगता है, ठीक है। अब जैसे कंप्यूटर के एक्सेसरीज, जैसे कंप्यूटर सिस्टम निकालते हैं अपन इसमें, देखो ये कंप्यूटर सिस्टम है पूरा, ड्राइंग बनाया है बच्चे ने, खोलते हैं अपन इसको। How to draw and colour computer system, easy drawing. <laughs> इतना भी नहीं देखना था हमको, ठीक है, इतना भी नहीं करना था। बेसिकली कंप्यूटर के साथ जो यूपीएस होता है वो कंप्यूटर का पार्ट होता है, प्रिंटर होता है वो कंप्यूटर का पार्ट होता है, स्कैनर जो होता है और जो भी एसेसरीज होती है जो कंप्यूटर का पार्ट होती है उस पर भी 40% डेप्रिसिएशन मिलता है अलॉन्ग विद कंप्यूटर, ठीक है। ये बात ध्यान देने वाली बात है। मैं फोटो इसलिए दिखा रहा तुमको ताकि दिखे साथ में कि यार ये कंप्यूटर का पार्ट ही है, इसलिए उस पर भी 40% हमको डेप्रिसिएशन मिलता है। ओके, अब बेटा एक पॉइंट ये पढ़ लो, फिर अपन कल पढ़ेंगे इसके आगे का, है ना। तो motor vehicle, business of running them on hire, अगर है 30% है और नॉर्मली है 15%, ये तुमने पढ़ा है 15% 30%, ठीक है। मोटर व्हीकल पे नॉर्मली है 15% और 30%, ओके। बट, बट सर अगर आपने motor vehicle acquire and put use किए बिटवीन 23 अगस्त 19 टू 31/3/20, तो यही रेट बढ़ के हो जाएंगे 30% और 45%। ऐसा क्यों हुआ सर? एक्चुअली उस टाइम पे ना कार की सेल बहुत कम हो गई थी, उस टाइम पे कार्स बहुत नहीं बिक रही थी, कार की सेल में बहुत गिरावट आई थी। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, इस पीरियड में जो भी कार ले रहा है उस पर फिफ्टीन की जगह थर्टी परसेंट डेप्रिसिएशन कर दिया, तो फिर लोग कार लेने लग गए, तो फिर लोग कार लेने लग गए। थर्टी परसेंट इस पर, और आप अगर acquire and put to use between इस टाइम पे करोगे और हायर के लिए करोगे तो फोर्टी फाइव परसेंट। सर नवंबर ट्वेंटी टू में एमसीक्यू में आया था, हाँ आया, आया होगा ना, twenty three eight nineteen to thirty one three twenty, ठीक है। चलो बेटा, तो इसके बाद ना अपन कल पढ़ेंगे, ठीक है, आज के इतना ही रखते हैं। बताओ डेट याद कराऊंगा ना मैं, चिंता मत करो ना, डेट जो भी याद कराऊंगा, है ना, डेट्स जो भी है याद कराऊंगा। आज अपन ने पीजीबीपी स्टार्ट किया बेटा, पहले अपन ने सेक्शन ट्वेंटी एट देखा, सेक्शन ट्वेंटी एट में काफ़ी बातें देखी अपन ने, फिर अपन ने सेक्शन थर्टी और थर्टी वन देखा बिल्डिंग और प्लांट एंड मशीनरी वाला, और फिर अपन ने सेक्शन थर्टी टू स्टार्ट किया। कल जब अपन आएंगे तो आएंगे तो पहले दस मिनट पाँच मिनट अपन रिवाइज करेंगे जो अपन ने पढ़ा है अभी तक। अब बेटा ये सैटरडे संडे तो क्लास होगी अपनी, कल सैटरडे है ना, हाँ कल क्लास होगी, संडे को भी क्लास होगी। मंडे को शायद, मंडे को आपकी क्लास होगी कि नहीं होगी, मंडे, मंडे को क्लास होगी। ट्यूसडे को ना, ट्यूसडे को शायद छुट्टी रहेगी आपकी। मैं संडे छुट्टी नहीं दे रहा हूँ, संडे नॉर्मली छुट्टी रहनी चाहिए, अपन संडे छुट्टी रखेंगे, चिंता मत करो, ठीक है, संडे छुट्टी रखेंगे अपन, पर ये संडे अपनी छुट्टी नहीं, क्योंकि ट्यूसडे को छुट्टी देने वाला हूँ मैं आपको, ठीक है। और बेटा अभी आ, थोड़ा सा अपना टाइम चेंज होने वाला है, संडे को जो क्लास रहेगी ना वो अपना टाइम थोड़ा सा चेंज रहेगा संडे के क्लास का, क्योंकि संडे है बेसिकली। संडे मॉर्निंग कर लेंगे, संडे मॉर्निंग या दिन में कर लेंगे, ऐसा कुछ कर लेंगे। कल बात करता हूँ आपसे, संडे का अपन दिन में बात कर लेंगे, है ना, मॉर्निंग या फिर अपन एकदम एकदम मॉर्निंग नहीं रखेंगे बेटा, एकदम छः सात बजे नहीं रख पाएंगे अपन, कल बात करते हैं संडे को लेके ना, या फिर एकदम थोड़ा सा लेट रखेंगे अपन रात को, ऐसा कुछ कर लेंगे संडे के दिन। ओके देखते हैं बेटा, कल देखते हैं। आज बेटा रात को आपको पीडीएफ मिल जाएगी पीजीबीपी की, डोंट वरी, ठीक है। और क्या बोल रहे थे सूरज तुम कि क्लास में मजा आया आज?
सर आज का क्लास में मजा आ गया, बड़ी बढ़िया बढ़िया मजा आई ना आज, मजा आई कि नहीं? देखो अब जैसे जैसे अपन डीप डाइव करेंगे ना सब्जेक्ट में, अभी तक तो बहुत बेसिक पढ़ रहे थे अपन सब्जेक्ट्स, ठीक है, बहुत बेसिक पढ़ रहे थे, पर अब जब डीप डाइव करेंगे ना अपन, बहुत मजे से पढ़ेंगे अपन, बहुत मजा आने वाला है। जहां जहां चीज़ें डिफिकल्ट होती जाएगी, जैसे जैसे चैप्टर डिफिकल्ट होगा ना, जो भी जब चैप्टर्स डिफिकल्ट वाले आएंगे उसमें और मजा आएगा अपने को, क्योंकि बहुत बढ़िया से पढ़ेंगे अपन, ठीक है। और पता है क्या, जैसे क्या होता है कि नॉर्मली जो क्लासेस होती है ना, जो फाइनल में क्लास होती है, जो मैंने एक्सपीरियंस किया हूँ और तुमने भी एक्सपीरियंस किए होंगे, उसमें क्या होता है कि अपन शुरू शुरू में पंद्रह बीस दिन तो बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, फिर पंद्रह बीस दिन बाद अपनी ना ऐसे इच्छा खत्म हो जाती है पढ़ने की, फिर अपन क्लास सिर्फ देखने के लिए देखते हैं। अपन क्लास में वो नहीं करते कि यार वो फील नहीं करते यार कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मेरा वैसा बिल्कुल भी नहीं है, मैं आखिरी तक आपको क्लास में जो बैठ रहा है लाइव रिकॉर्डेड, मैं मेक श्योर करूंगा कि आपको आखिरी तक समझ में आ रहा है। मतलब क्लास एंड हो रही है ना, तो क्लास के साथ आज आ, मतलब आपका पूरा खत्म होना चाहिए, ये मेरा मोटिव है मेन, क्योंकि मैंने वो फील किया है भाई। बहुत क्लास लगाई है मैंने अठारह अठारह हज़ार की, बीस बीस हज़ार की, और क्लास में बैठे हैं अपन, जाके बैठे ही हैं बस, समझ में ही आ रहा है, ठीक है देख रहे हैं, देख रहे हैं, ठीक है देख रहे हैं। और ना फिर वो क्या बोलते हैं, जब एक डेढ़ महीने होता है ना तो फिर ऐसा लगता है यार क्यों कर रहे हैं अपन क्लास, क्यों कुछ समझ में नहीं आता। वो मैं चाहता ही नहीं हूँ, मैंने एक्सपीरियंस किया उसलिए मैं चाहता ही नहीं हूँ कि ऐसा आपके साथ हो। तो अपने को रोज क्लास के साथ पढ़ाई भी करनी है और समझना भी है पूरा। जहां समझ में नहीं आएगा वो बता देना मुझे। बेटा होमवर्क कुछ नहीं है आज के लिए, होमवर्क कुछ भी नहीं है, होमवर्क कल देंगे अब, ठीक है। चलो क्या गाना सुनना है आज भी? How to avoid sleep and study more. भाभी बोले सर मज़ा आ गया, सर मज़ा आया, मज़ा आया, चलो thank you यार। अ, मैं क्या बोल रहा था, avoid sleep and study more, नहीं नहीं ज़्यादा स्लीप अवॉइड मत करो, नींद अच्छे से लो, पढ़ाई भी अच्छे से करो, नींद भी अच्छे से लो, पढ़ाई भी अच्छे से करो, ठीक है। सो मैंने भी लेके रखे हैं क्लास ट्वेंटी लेक्चर हुए, then आपके क्लास पे शिफ्ट हो गया। अच्छा अच्छा, आकाश आपने किसी और क्लास ली हुई है डीटी की? आपने डीटी क्लास किसी और को लेके मेरे पे, मेरे पे शिफ्ट हो गए आप, ऐसा कर, ऐसा हो रहा है। आ, सर क्लास कब तक अपलोड हो जाएगी? बेटा क्लास ना आज रात को बारह बजे तक अपलोड होगी।
अच्छा हाँ बट समझा नहीं उनका, अरे बाप रे बहुत खर्चा हो गया आपका तो, ठीक है, पर ठीक है, will make it worth, है ना। ऐसा आपको लगना चाहिए कि भैया जो वहां पैसे दिए ना वो भी मेरे को दे देने चाहिए थे, ऐसा लगना चाहिए, ठीक है। <laughs> चलो चलो ठीक है, okay, thank you so much भाई। और कल मिलते हैं अपन, गाना बेटा अपन कल सुनेंगे। अब गाना तुमको रोज सुनना है क्या? मैं रुक जाओ रिकॉर्डिंग बंद करता हूँ, नहीं तो रिकॉर्डिंग वाले बच्चे बोलेंगे सर हमको गाना जबरदस्ती गाना नहीं सुनना है हमको, टाइम वेस्ट मत करो हमारा, ठीक है। चलो मैं रिकॉर्डिंग बंद करके गाना सुना देता हूँ तुमको। ओके गाइज, तो अपन कल मिलते हैं। अब कल अपन क्या पढ़ने वाले हैं, पीजीबी पे ना आगे पढ़ेंगे, ठीक है। ओके चलो बाय बाय।